करते हैं। नंबर टेन। दोस्तों, जितनी एग्रेसिव बैटिंग रोहित शर्मा ग्राउंड पर करते हैं, अक्सर फ़ील्ड के बाहर भी उतना ही हँसी मज़ाक करते हुए नज़र आते हैं। बता दें कि रोहित शर्मा अक्सर चीज़ों को भूल जाते हैं एंड इस बात से हर कोई वाकिफ है। ऐसा ही एक फनी मोमेंट हमें Rajasthan Royals and Mumbai Indians के बीच एक मैच में देखने को मिला। दरअसल इस मैच में ड्रेसिंग रूम जाते वक्त रोहित शर्मा अपने तमाम फैंस के साथ सेल्फी लेने के लिए रुक जाते हैं। फ़ोटो क्लिक करने के बाद रोहित शर्मा ने फैंस की तरफ़ देखा और उनका फ़ोन लेकर जाने लगे। इसके बाद वो लड़का अपना फ़ोन मांगने के लिए चिल्लाने लगा। तब रोहित शर्मा मुस्कुराने लगे और फिर उसका फ़ोन वापस कर दिया। नंबर नाइन। दोस्तों, आपने जडेजा की तलवारबाजी वाले एक्शन तो ज़रूर देखा होगा, लेकिन तब क्या हुआ जब डेविड वार्नर ने जडेजा के सामने ही इस एक्शन को सेलिब्रेट किया। दोस्तों, ऐसा ही एक फनी मोमेंट तब देखने को मिला जब सीएसके और डीसी के बीच मैच खेला जा रहा था। इनफैक्ट इस मैच में डीसी की तरफ़ से डेविड वार्नर बैटिंग कर रहे थे। At the same time David Warner एक शॉट मारते हैं और उस पर रन लेने के लिए दौड़ पड़ते हैं। एक रन लेने के बाद जब रहाणे बॉल को स्टंप पर थ्रो करते हैं, तब बॉल जडेजा के पास पहुँच जाती है। इसके बाद जडेजा भी थ्रो मारने के लिए आगे बढ़ते हैं। तब तक वार्नर अपनी फिफ्टी पूरी कर चुके होते हैं। इसके बाद वार्नर जडेजा को देखते हुए उनकी स्टाइल में ही अपनी फिफ्टी का सेलिब्रेशन करते हैं। इसके बाद जडेजा अपनी हँसी नहीं रोक पाते हैं। नंबर एट, दोस्तों एम एस धोनी और जडेजा एक दूसरे के काफ़ी करीबी दोस्त हैं, जो कि हमें अक्सर फ़ील्ड पे भी देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों, आईपीएल के इस मैच में इन दोनों के बीच कुछ ऐसा हुआ जिसे देखने के बाद स्टेडियम में बैठे सभी फैंस हंसने लगे। दरअसल राजस्थान रॉयल्स और सीएसके के बीच आईपीएल का एक मुकाबला खेला जा रहा था, जिसमें सीएसके को नीड थी एक ओवर में 18 रनों की एंड बैटिंग पर थे M S Dhoni and sir Jadeja. तभी बेन स्टोक्स की पहली बॉल को जडेजा हवा में खेल देते हैं और शॉट मारते वक्त वो अपना बैलेंस खो देते हैं और नीचे गिर जाते हैं। तभी नॉन स्ट्राइकर एंड पर खड़े धोनी जडेजा को रन भागने के लिए बोलने लगते हैं, पर जडेजा तो बॉल पर ही नज़र बनाए हुए हैं और वो धोनी की बात को नजरअंदाज कर देते हैं। हालाँकि बॉल सीधे सिक्स पर गिरती है, लेकिन तभी एम एस धोनी जडेजा को फनी तरीके से पीटने लगते हैं, जिसे आप भी देख सकते हैं। अब आपको आईपीएल के one of the funniest moment दिखाते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा फनी एंड हैरान कर देने वाला है, जिसमें सीएसके के खिलाड़ी रन आउट करने के तीन मौके भी गवा देते हैं। दोस्तों, दिल्ली और सीएसके के बीच हुए इस मैच में क्या हुआ, आप खुद ही देख लीजिए।
Just a single it should be. 72 they put on Rohit Sharma and Dwayne Smith. Ah, oh, there's a run out. Surely, what is happening here? He needs to pull the stump out. This is a comedy of errors. Record.
Number छह। दोस्तों वेस्टइंडीज के दिग्गज बैट्समैन किरॉन पोलार्ड आईपीएल में अपने लंबे लंबे शॉट्स के अलावा अपनी बेबाक हरकतों के लिए भी जाने जाते हैं। ऐसी ही एक हरकत उन्होंने आरसीबी के खिलाफ एक मैच में की थी। इनफैक्ट इस मैच में जब क्रिस गेल बैटिंग कर रहे थे तो हर बात पर पोलार्ड क्रिस गेल को परेशान कर रहे थे, जिससे अंपायर को उनकी ये हरकत बिल्कुल भी पसंद नहीं आई और उन्होंने पोलार्ड को क्रिस गेल से दूर रहने के लिए बोला और ये भी कहा कि अब तुम गेल से बेवजह बात नहीं कर सकते। तभी अंपायर की इस बात से पोलार्ड को गुस्सा आ गया और वो ड्रेसिंग रूम में जाकर अपने मुँह पर टेप लगाकर ग्राउंड पर आ गए। ऐसा देख मुंबई इंडियंस के कोच रिकी पॉन्टिंग और रॉबिन सिंह भी मुस्कुराने लगे। वाकई में ये गजब का फनी मोमेंट था। नंबर पाँच। दोस्तों, पोलार्ड का एक ऐसा ही एक और फनी मोमेंट तब सामने आया जब हैदराबाद और मुंबई इंडियंस के बीच एक कांटे का मुकाबला खेला जा रहा था। इस दौरान सनराइजर्स हैदराबाद के धाकर बैट्समैन डेविड वार्नर ने मुंबई इंडियंस के किरण पोलार्ड को फ्लाइंग किस देकर स्लेज करने की कोशिश की थी, बट पोलार्ड को ये जरा भी पसंद नहीं आया और उन्होंने इसे लेकर एक काफ़ी ज़्यादा फनी रिएक्शन दिया। नंबर चार। दोस्तों, अक्सर विराट कोहली अपने मजाकिया मूड में नज़र आते हैं, चाहे वो ग्राउंड के अंदर हो या फिर ग्राउंड के बाहर। वो अपनी ज़बरदस्त बैटिंग के अलावा अपनी फनी अंदाज के लिए भी जाने जाते हैं। यहाँ तक कि वो कई बार मैच के दौरान भी खिलाड़ियों के साथ मज़ाक मस्ती करते नज़र आते हैं। एंड ऐसा ही एक फनी मोमेंट आईपीएल के दौरान भी देखने को मिला, जब विराट कोहली प्रैक्टिस करते समय डांस करने लगे, जिसे आप इस क्लिप में देख सकते हैं। यहाँ देखिए, बॉलर एक बड़ी सी नो बॉल फेंक देता है, जिसके बाद बैट्समैन फनी तरीके से शॉट मारने के लिए दौड़ पड़ता है। दरअसल ये मैच सीएसके एंड राजस्थान रॉयल्स के बीच खेला जा रहा था। तभी इस मैच के दौरान सैम करन बॉलिंग कर रहे थे एंड इस दौरान उनके हाथ से बॉल छूट जाती है, जो कि कीपिंग एंड पर काफ़ी दूर जाती हुई नज़र आ रही थी। पर बैट्समैन इस बॉल को मारने के लिए काफ़ी फनी तरीके से दौड़ पड़ता है। इसके बावजूद भी बॉल काफ़ी दूर गिरती है। फिर क्या बॉलर और बैट्समैन दोनों ही ज़ोर ज़ोर से हंसने लगते हैं। नंबर दो। दोस्तों, अगर आप भी आईपीएल लवर हैं एंड आईपीएल में किसी भी मैच को मिस नहीं करते हैं तो ज़रूर आपने भी इस चीज़ को नोटिस किया होगा कि कैमरामैन अक्सर खिलाड़ियों से ज़्यादा स्टेडियम में बैठी हुई लड़कियों को दिखाते रहते हैं एंड इसकी कई वीडियोस भी सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल होती है। लेकिन तब क्या हुआ जब इसकी शिकायत एक फ़ैन ने आईपीएल मैच के दौरान ही पोस्टर पर लिखकर सबके सामने कर दी। दरअसल पिछले सीज़न के ही एक मैच में स्टेडियम में बैठे एक सीएसके के फ़ैन ने पोस्टर में कैमरामैन के लिए लिखा कि सिर्फ़ गर्ल्स को ही दिखाते रहोगे या फिर धोनी को भी दिखाओगे। इसे देख कमेंट्री बॉक्स में बैठे कमेंटेटर भी हंसने लगे। बाद में इस शख्स ने सोशल मीडिया पर खूब सुर्खियाँ बटोरी। नंबर एक, दोस्तों बारी है आईपीएल के one of the funniest moment की, जो कि एक फ़ैन द्वारा साझा किया गया है, जिसमें स्टेडियम में बैठे एक फ़ैन अक्षर पटेल के साथ फनी वीडियो बना लेते हैं, जिसे आप खुद देख सकते हैं।
भाई ऋषभ पंत को कह देना हम तुम्हारे साथ हैं। उर्वशी रौतेला को छोड़ेंगे नहीं हम।
क्या बोला तूने?
उर्वशी रौतेला को। हेलो एक बार देखो पीछे देखो। भाई एक बार देखो तुम्हें मेरी कसम है। मैं जहर खा लूँगा।